विश्व रिकॉर्ड के लिए खेले जा रहे फीडे हंड्रेड खेलो चैस इंडिया ब्लिट्ज टूर्नामेंट के पांचवें राउंड में पूर्व एशियन चैंपियन मध्य प्रदेश के प्रतिभाशाली खिलाड़ी माधवेंद्र शर्मा यहाँ पर काले मोहरों से तनिष्क का मुकाबला कर रहे हैं। तनिष्क सोनी का यहाँ पर मुकाबला जो है उसकी शुरुआत हो चुकी है। D four, C five, D five, यहाँ पर डी सिक्स और C four, G six, knight C three, bishop G seven, knight F three, knight F six, E four. यहाँ पर कैसल करते हुए माधवेंद्र माधवेंद्र जो कि मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों में सबसे तेज़ी से ऊपर उभर करके आ रहे हैं। यहाँ पर ए एच थ्री का जवाब दिया है उन्होंने यहाँ पर ए सिक्स से और यहाँ पर ए फोर खेला है तनिष्क ने। और देखते हैं कि क्या जवाब देते हैं यहाँ पर माधवेंद्र। अभी तक सफ़ेद ने डेवलपमेंट करने की जगह प्यादों को चलने में ज़्यादा रुचि दिखाई है। नाइट को पीछे जाते हुए माधवेंद्र, क्या मंशा है उनकी? उससे पहले अपोनेंट जी फोर करते हुए पूरी तरह से आक्रामक होने की कोशिश कर रहे हैं। नाइट डी सेवन, जी फाइव, और यहाँ पर साफ है कि ब्लैक जो है वो डेवलपमेंट पे ध्यान लगा रहा है। देखते हैं कि यहाँ पर माधवेंद्र अगली चाल जो है वो क्या लेकर के आते हैं। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है जब अपोनेंट आपके ऊपर प्यादों से आक्रमण कर दे, आपको सही समय पे सही चाल चलना। और यहाँ पर पॉन ब्रेक देते हुए माधवेंद्र एच फोर खेला है यहाँ पर तनिष्क ने। और माधवेंद्र नाइट ई फाइव आते हुए क्या यहाँ पर knight into E five, D into E five exchange करके जी इंटू एफ सिक्स मार के खेल सकता है वाइट, क्योंकि कहीं ना कहीं वाइट के आक्रमण में थोड़ा तो दम नजर आ रहा है। बिशप यहाँ पर ई थ्री खेला है, यहाँ पर नाइट ई फाइव एक्सचेंज करना बेहतर होता, लेकिन यहाँ पर ट्रैप में फंस गए। Knight into F three, queen into F three और यहाँ पर एफ इंटू जी फाइव। जब आप आक्रमण करें तो आपको तकनीकी तौर पर, टैक्टिकल तौर पर काफ़ी सक्षम होना होगा, अदरवाइज आप इस तरह की चालों में फंस जाएंगे। और यहाँ पर क्वीन जी थ्री आक्रमण जो है वो निस्तेज होता हुआ अब, क्योंकि प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि आप प्यादा खो चुके हैं। और ये बहुत ही खूबसूरत चाल जी फोर, इसने पूरी तरह से जो है अटैक नियंत्रित कर दिया है। और एक्सचेंज करने से बेहतर है अपोनेंट को ब्लॉक कर देना। और बिशप से पूरी तरह से प्रोटेक्टेड है ये पॉन, और इसी की वजह से बहुत मुश्किल होगा अब अटैक करना। बिशप ई टू खेला है उन्होंने अटैक करते हुए, लेकिन माधवेंद्र यहाँ पर बिशप ई फाइव, पहले तो क्वीन पर अटैक करते हुए, क्वीन को हटने के लिए एक प्रकार से मजबूर करते हुए क्वीन जी टू जाता हुआ और एच फाइव के साथ अभी जी फोर के पॉन को कॉन्क्रीट कर दिया है, मजबूत कर दिया है यहाँ पर। और ऐसे में जो अटैक की मंशा थी तनिष्क की वो पूरी तरह से समाप्त जो हो चुकी है। तो ये बात सीखने लायक है। किंग यहाँ पर लाते हुए डी टू पर, और लग रहा है कि राजा को हटा के ले जाना चाहते हैं, लेकिन ये कितना सेफ है। और यहाँ पर देखते माधवेंद्र क्वीन बी सिक्स खेलते हुए सवाल पूछते हुए कि क्या आपका राजा सुरक्षित है जहां पर आप ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर बी टू पर अटैक है, किंग जाता हुआ यहाँ पर सी टू पर किंग एच सेवन, एफ थ्री से ब्रेक देने की कोशिश की है यहाँ पर एक्सेप्ट करते हुए माधवेंद्र। और इसके बाद बिशप इंटू एफ थ्री के बाद क्या एक बार फिर से पोजीशन जो है वो इक्वल नजर आ रही है। नाइट एफ सिक्स खेला है, बट क्या यहाँ पे क्वीन जी फाइव आ सकता है? क्वीन जी फाइव, लेकिन नहीं, यहाँ पर रुक जी वन खेल दिया है और नाइट जी फोर को ऊपर आने दिया है। मेरे ख्याल से काफ़ी बड़ी गलती। और एक बार फिर से यहाँ पर आप देख सकते हो कि ब्लैक पूरी तरह से नियंत्रण पर है, पर मौका जरूर बना था तनिष्क के लिए बिशप जी फाइव यहाँ पर खेलते हुए, बट अब यहाँ पर बिशप डी सेवन अपने डेवलपमेंट को कंप्लीट करते हुए माधवेंद्र। और क्या एक गलत चाल जो है यहाँ पर आ, खेल को ख़त्म कर सकती है, क्योंकि राजा काफ़ी अनकंफर्टेबल पोजीशन पर है यहाँ पर। Bishop into E seven, bishop into E seven, कैसे ई थ्री की जगह भूल गए यहाँ पर, पूरी तरह से ई थ्री का स्पॉट भूल गए। नाइट ई थ्री चेक और यहाँ पर गेम खत्म होता हुआ। King C one, knight G two, यहाँ पर बिशप जी टू मारा है। सो नाउ रुक्स एफ टू आते हुए चेकमेट लगी हुई है यहाँ पर, एक प्रकार से मेट इन टू लगा हुआ है और इसको रोकने के लिए रुक बी वन या रुक के टू ऐसा आप कुछ खेल सकते हैं, बट क्या वो कितना कारगर है। रुक बी वन और यहाँ पर माधवेंद्र के पास मेट लगाने का एक और मौका होगा। आ, जी हाँ, वजीर को ले जाते हुए बी थ्री पर, अभी सी टू पर मात लग गई है। तो एक बढ़िया गेम हो सकता था यहाँ पर, काफ़ी बढ़िया गेम हो सकता था, लेकिन कई मौके यहाँ पर चूके तनिष्क ने, तो बहुत ही नेचुरल वे पे खेलते हुए माधवेंद्र ने ये गेम अपने कब्जे में ऑलमोस्ट जो है वो कर लिया है। यहाँ पर रिज़ाइन करते हुए आ, और आप देख सकते हो तनिष्क ने रिज़ाइन कर दिया है। तो अगर हम इस गेम को ध्यान से देखें तो जो मेन था शुरुआत में आक्रमण काफ़ी इंटरेस्टिंग था और अच्छे तरीके से एक प्रकार से कह सकते हैं कि खेला गया है। लेकिन यहाँ पर पहली चाल थी कि यहाँ पर नाइट इंटू ई फाइव जो है वो मार देना चाहिए था, ये बेटर होता, बट एनीवे यहाँ पर भी मिस हुआ। और उसके बाद जो दूसरा जो मिस है, जो सबसे बड़ा मिस है मेरे ख्याल से, जहाँ पर एक मौका मिला था, वो था यहाँ पर क्वीन जी फाइव आना, और ये शायद बहुत मुश्किल पैदा कर सकता था ब्लैक के लिए, लेकिन ये दोनों मोहरे दोनों मौके जो है वो चूके यहाँ पर तनिष्क, और फिर तो बड़ा मौका चूका और गेम जो है वो माधवेंद्र उड़ा करके अपने साथ ले गए।